केंद्र सरकार ने लोगों को सस्ती कीमत पर टमाटर दिलाने का इंतजाम कर लिया है। डिपार्टमेंट ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स के national agriculture cooperative marketing federation यानी नेफेड और national cooperative consumer federation NCCF से आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और महाराष्ट्र से टमाटर खरीदने और उन इलाकों में बांटने के लिए कहा है जहां टमाटर की कीमतें लगातार बढ़ रही हैं। सरकार ने बताया कि Delhi-NCR में कंज्यूमर के लिए फ्रेश स्टॉक शुक्रवार यानी 14 जुलाई से मिल जाएगा आसानी से, यानी वो शुक्रवार से कम दाम पर टमाटर खरीद सकेंगे। टमाटर का उत्पादन लगभग हर भारतीय राज्य में होता है और दक्षिणी साथ ही पश्चिमी क्षेत्रों में देश के कुल उत्पादन का लगभग 60% हिस्सा रहता है और इन क्षेत्रों में हुए ज्यादा उत्पादन का उपयोग भारत के दूसरे हिस्सों में टमाटर की जहां कीमतें बढ़ रही हैं वहां पर किए जाने का ऐलान किया गया है। सरकार ने यह भी कहा है कि दिल्ली और आसपास के शहरों को हिमाचल प्रदेश और कर्नाटक से स्टॉक मिल रहा है। वहीं कई राज्यों में टमाटर की सप्लाई गुजरात, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र साथ ही आंध्र प्रदेश से हो रही है। हालांकि महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश से जल्द ही नई फसल आने की उम्मीद है, जिससे आने वाले समय में यानी कि आने वाले कुछ ही दिनों में कीमतें टमाटर की कम हो जाएगी। तो जल्दी से आप भी टमाटर को अपनी सब्जी का एक बार फिर से हिस्सा बना सकेंगे। आपको ये खबर कैसी लगी जरूर बताइएगा।